राजस्थान विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पहली लिस्ट जारी कर दी है और इस पहली लिस्ट में कई दिग्गजों के नाम हैं। इनमें भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अशोक परनामी का नाम भी जारी हो गया है। वे लगातार तीसरी बार चुनाव लड़ेंगे। परनामी जी हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से बात करते हैं। परनामी सबसे पहले तो बधाई, हैट्रिक लगाने की अब कोशिश में।
देखिए, हैट्रिक लगाने वाली बात नहीं है। मैंने पिछले पाँच वर्षों में भी जनता के बीच में जनता की सेवा करी है और मैंने जनता के साथ जो वायदे किए थे उन वायदों को पूरा करने का काम किया। पार्टी ने मेरे प्रति विश्वास जता करके मुझे पुनः प्रत्याशी बनाया है। मैं पार्टी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं और मैं मेरी आदर्श नगर विधानसभा क्षेत्र की भी की जनता का भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि उनका प्यार और उनका स्नेह जो मुझे मिला है वो आगे भी मिलता रहेगा।
पिछले दस साल में काफ़ी काम भी किए हैं, लेकिन कई काम ऐसे बाकी भी होंगे जो आपको आगे करने हैं। और ये जो सीट है काफ़ी चुनौतीपूर्ण मानी जाती है हमेशा, लेकिन बड़ी चीज़ यह है कि चुनौतीपूर्ण सीट की सबसे पहले घोषणा, तो काफ़ी विश्वास भी जताया आप पे।
देखिए, मैंने पिछले पांच वर्षों में जो जनता के साथ वायदे किए थे उन वायदों को पूरा करने का मैंने काम किया। हर घर को सड़क, हर घर को पानी, हर घर को लाइट हमने देने का काम किया। मेरे जामडोली में, सुमेल में, विजयपुरा में, बगराना में, इस इलाके में मैंने इस जनता से वायदा किया था कि आपके यहाँ बीसलपुर का पानी हम लेकर के आएंगे। मुझे इस बात की प्रसन्नता है और मुख्यमंत्री आदरणीय वसुंधरा राजे जी ने उस बीसलपुर परियोजना की स्वीकृति दी अठहत्तर करोड़ की और आज उसका काम भी शुरू कर दिया।
कैसा लगता है काफ़ी मंथन के बाद कई रायशुमारी हुई है, काफ़ी मंथन हुआ है, दिग्गजों ने मंथन किया है, दिल्ली में मीटिंग हुई है, उसके बाद एक सौ इकतीस नाम फाइनल हुए। क्या लगता है इनके आधार पे अब भारतीय जनता पार्टी फिर से सरकार बनाने की तरफ जा रही है?
देखिए, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी इस बार सरकार बनाएगी और जो राजस्थान प्रदेश का जो एक मिथ बना हुआ है कि पांच साल कांग्रेस आएगी, पांच साल भारतीय जन भारतीय भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी, इस बार हम उस मिथ को तोड़ने का काम करेंगे और पुनः भारतीय जनता पार्टी की सरकार हमारे देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी और हमारी मुख्यमंत्री आदरणीय वसुंधरा राजे जी और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अमित जी शाह के नेतृत्व में हम बनाएंगे।